हेलो बेटा गुड मॉर्नी आम यू टीचर कपिल बावा अपने कुल सब्जेक्ट है ट्रिपल यह हैं इसदी विच अपा थर्ड चप्टर स्टार्ट कर चुक्य है इंसुलेटिंग माटीरियल उच दिन अपा पड़ेश इंसुलेटिंग माटीरियल की हुंद है इंसुलेटिंग माटीरियल विच हाओय डिस्टिविटी मतलोग ओफहला मटीरियल जीसती विच हाइफ इस्टेवीटिए हाइच जिसते वीच हुआ नहीं कर सकता तो इसनुआ कर लिए यह सीं dignity left कर ली है नेक्स अपने को प्रड़े सी फैक्टर Do 22 मेरे करना था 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 कर चाउंठ बिच रखने पैंandır नहीं उप्रेकल्ण किते अपन्य यूजकरना है नातंड यृज़ ही केड़े अपन के डी चाहिए अवेलिबिल्टी मिटीरियल अपने को वेलिबल है के नहीं है इजी वेलिबल है गया कॉस्ट किस तरह अपनों एफेक्ट कर रहे हैं वो सारा त्यांचर रखने कुस्तो बाद अपने केट्रीकल प्रस्ट कर रहें सी स्थी आ किस्त पुष्टन से तम्प्रेचर दिवित किस्त्राइब किस्तरा तंप्रेचर इंगरीज होग जाएगा तो प्रेस्टन सो दिख्रीज होगी इंवर्स्री प्रपोर्टि दी फेर्मल पूनेश्ट अपड़ी सी एक स्ट्रेशन्स तर्मल कंडुक्तिविटी अन मैल टीन्ग कोईट ये दिविश तुसी एक बुक रेफर करनी है पहला भी दस्यों है एसके सेद्व एलेक्ट्रिकल एंड एलेक्ट्रोनिक इंजिनिरिंग मिटिरियल दी बुक है एक बुक अपने को है इगल पब्लिकेशन दी दोना दिविच्छों कोई भी बुक तुसी रेफर कर सकते हैं केमिकल रिजिस्टन्स उसन पढ़ दी सी नेक्स्ट अपने को इंजिनिकल प्रॉफ्टीश भी पाठ चुके हैं आज डिटॉपिक विच जो नवा एड होया है वह इंसुलेटिंग मेटिरियल केड़े केड़े होंदे स्ग्राइबाल ब्लायाटाइब से इन्सूलटिंग मेटिरियल्स फ़igan qrsp कुछ समय जान कुछ लोन् dares nak outta भंक अभने इन्सुलाइबर्ण त्कू आप्धर्णे जो आंप अधिकल्ष इसे सब्किला है माइका से ड़ाइब जाज बहुत जादा आ पर आप sic माइका इन और्गैनिक माटीरियल है बिटा माइका एगर जनरल नेम है गया इसलें मिल्रल सिलिकेट और फिलमीना एंड पुटाश एक कंबिनेशन है तो त्री एटम्स ठीक है तो इदे विच की यह भी बेस्ट इंसुलेटिंग माटीरियल है इदे विच अपां माइके नो सप्लिट कर सकते हैं वैरी तिन एंड थिक शीट दे विच माइका एड़ा फॉलगाफाइट माइका बायोलाइट माइका लेपी डॉलाइट माइका ठीक है अगे किस तरह किस तरह मतलब इन माइकल्स थी प्रॉप्टिस लग लग चेंज हो रही है तो इस जड़ा मस्कोविट माइटा है ज्याद तर इंडिया ब्राजिल ते यूएसे दीच पाया ज प्री ओ टैन ओ एच्टू है ठीक है इदा कलर रहेड़ा सिल्वर ग्रीन ब्राउन होंदा है तो इहीं 600 डिग्री टेंपरेचर तक अपने नों अपरेट कर सकते ठीक है उस्तों बाद फॉल्ग फाइट माइका ज्याद है एक कट फ्लेक्सिबल होंदा है मस्कोविटा माइक इदा नालों इदा इदा केमिकल फॉर्मुला है के एमजी त्री एल एससाइओ थ्री ओ टैन ओ एच्टू एच सिर्फ मेगनीशियम अपन और एड़ किता है बाकी सारा सेम मस्कोविट माइका दे नालोंदा है मेगनीशियम एड़ करके इदा इदा फ्लेक्सिबिल्टी है वकड़ों दे तो बेटा इदा कलर है ग्रीन घ्रेज येलो कलर देवी चिपाया जाना है यहें अपन नौसो डिग्री सेल्सित तक 900 डिग्री सेल्सित तक आपाईनू यूस कर सकते हैं यदि डाइलेक्ट्रिक कॉंस्टंट 5 हुन दा है डाइलेक्ट्रिक स्टेंथ है जेड अगर उत्य विछ आपायनू यूस कर दे को माइक का प्रोडक्ट हग आजन दे है ठीक है यह लग-लग जड़ी कंभीनेशन है तुसी मतलब अपने बुक देविछ पढ़नी है ठीक है यह अपने इमेजस आजाने माईकेज दिया है माईकेज दिया है इक शीट टाइप भी तुसी देखोगे इमेज जाओगे ना गूगल ते उत्वच देखो लग-लग टाइपस दियां इमेज़ लग-लग वेरियेशन हैगी मैक कर सकते हैं नेक्स्ट पेटा अपने कुल जड़ा इंसुलेटिंग मेटीरियल है उद्धा नाम है गया प्लास्टिक प्लास्टिक दी बहुत व्रैटी एगे प्लास्टिक औरिजिनल ऑर्गैनिक सबस्टांस एगे इस तरह बन्द है भी डीकॉंपोजिशन ऑफ प्लांट्स ए दॉपके इस जैनम सबस्टांस संहर 뭔 जन्द है उस फर्दर टू ताइपस से डिवाइड हो जन्द है है टू ताइप इस ही ने नेटुर प्लास्टिक तह सिंथेटिक प्लास्टिक depths जड़ी नेटिरफ प्लास्टिक है वार्वील ही रिजांन दीजी इस सिंथ्टेटिक प् प्लास्टिक है वह ज्यादा तर अपां मतलब हार्ज दे टाइम दे विछ बहुत ज्यादा जगां ते अपां प्लास्टिक ही रिप्लेस करी जा रहे हैं ठीक है अपां आयरन दे जगां ते भी ज्यादा प्लास्टिक ही यूज कर रहे हैं ठीक है जिस तरह प्लम्बिंग दे प्लास्टिक दाई यूस करते हैं एक अपनिक राइबिल्टी ठीक है इस करके एक जड़ा है ते उपर लीकेज सिस्टेम है वो काट जन्दाई तो इदी हाइग्रोस्कॉपिक सिटी इदी प्रॉप्टीस है यह है नॉन हाइग्रोस्कोपिक कॉस्ट काट है टाफ है मकेनि विल्टी ज़्याद है मौल्डिविल्टी वदी है ठीक है तो प्लास्टिक नो समझें वास्टिक सब तो पहला अपनूं पता होना चाहिए भी नेचुरल प्लास्टिक की चीज हैगी बिटा जीड़ा नेचुर प्लास्टिक देविच एंबर वूड रेजिन शैलक और एंबर की चीज है यह फोसिल फोसिल रेजिन होंदे है ठीक है यही 250 डिग्री जा 300 डिग्री सेल्सिस थे मेल्ट होंदे है इन्हों अपना मतलब मैरिंग टेप्स है जैडिया मैरिंग इंस्टूमेंट है उत्ते अप उस्तों बाद नेच्रल प्लास्टिक जाए जैंदा है वूड रेजिन उननों पर 130 डिग्री सेल्सिस थे यूज करते हैं उनना दी जड़ी डाइलेक्टरिक कॉंस्टेंट है और 2.5 तो 3 तिकर है अबाउट 10 किलो वूल्ट पर एमेम उनना दी डाइलेक्टरिक स्टेंथ है ठीक है उस्तों बाद इस जड़ी वूड रेजिन है यही किसे भी इंसुलेटिंग मेटीरियल्स पायल है जड़ा उनना दी थिकनेस नू वदांदा है जड़े शैलोक है वी नेच्रू प्लास्टिक तो बंदा है वो ट्रीज तो मिलदा आपानू ति ओधा टेंप्रेटर है इट्टी डिगी सेल्सिस ओधर डाइलेक्रिक कॉंस्टेंट है 3.7 तो 7.8 है डाइलेक्रिक स्टेंथ है जड़ी 15 तो 50 15 किलो वोल्ट पर एमेम है इननों आपा यूज कर दें किसे मिटीरियल्स नों आपा बाइंड करना है था उत्ते है अपा यहीं शैलक यूज कर देंगे बेटर इडिस सिंथेटिक प्लास्टिक है जड़ी अगली टाइप है सिंथेटिक प्लास्टिक हो हो की है ओदे विच आप हां केमिकल प्रोसेसिंग कर दें ठीक है प्लास्टिक विच आर यूज़्ट प्लास्टिक हां दी है तरह को जड़ी क्लास्टिक आजन दी है ता उस प्लास्टिक में पाँ सिंथेटिक प्लास्टिक भोग देढ жд Sap intermosetting plastic थे thermo plastic T भार्मो सेटिंग प्लास्टिक है कि क्यों वर हलोकित कि आप मेलट लेट वर डिया ठीक मर्जीद सामनल उनना दी यडिए यडिए शेप है वो चेंज कर सकते हैं बक्रावना दे जी प्लास्टीक है अंदर वाली प्लास्टीक है प्लास्टैकष वह लम्हेट 切्लों ती जैड वालीं न oलेख मुलेखन दी जो क्रॉप सिलंग हुं ठीक है ताँ करके जदो अपन गरम कर दे इन अधी ओंवली शेप नहीं तूट दी जदो मेल्ट होके जदो थंडा हो जानदा है material उस तों बाद भी उस दीज़ी शेप है आप जड़ी शेप चांदे होंगे वही शेप अपनों मिल जेगी बट जड़ी अंदर वाली प्रॉप्टी से ओभी नीचेंज होएगी ओभी उससे तरह ही रहेगी इस करके इस material ते जड़ी यही खास है था है भी शेप अपा चेंज कर साथ दे हैं भी यह जड़ी प्रॉप्टी से हो ही रहेंगी है ठीक है तो इस तरह दी जड़ी प्लास्टिक है अन्व अपा बोल दे थर्मो सेटिंग प्लास्टिक ठीक है इन अदे यूज किते किते हुंदे इंडस्ट्रिल मोल्डिंग रिफ्लेक्टर रिफ्लेक्टर लगे हुंदे रोड से उपर रेडियो कैबिनेट अड़ हैसिस मतलब कोई चीज आपा जोड़नी है ठीक है जहां कोई वार्निश गनानी प्लास्टिक दा यूज करते हैं नेक्स्ट अपने कुल है थर्मो प्लास्टिक थर्मो प्लास्टिक बेटा हो हुआ भी जदो आपा उसनों गरम कर लिया ठीक है ता ओ जदो आपा ठंडा कर लिया ता ओधनल की यह भी ओधी प्रॉप्प्टीस चेंज हो जागी ठीक है इसली प्रॉप्टीस है जदो पर ठंडा कर लेने वह भी शेप नहीं चेंज हों दी शेप उस तरह रहेगी प्रॉप्टीस भी चेंज नहीं होई थर्मो सेटिक प्लास्टिक देविछ लॉंग चेंज हों दी यह मोलिक्यूल थी यह वाले जिड़ा थर्मो प्लास्टिक है इद विच आपां एक वरी माटीरियल उन्हों गरम कर लिया तां जिदो ठंडा हो गया ओधी प्रॉप्टिस भी चेंज हो जानी है तां वो वाला जिड़ा माटीरियल है वो उस शेप दे विच भी नहीं आएगा इदे लग लग इह संपल इस इमेज दे विच शो होने हुए है इस दे विच दिखो भी जिड़ा थर्मो प्लास्टिक है उसे स्टॉइज बच्चेयां देखे दुन वस्ते ठीक है इननों पां मेल्ट कर सकते हैं दोबारा इननों जेडी मर्जी शेप चे लेके आ सकते इनन दी प्रॉप्टिस दे रहेगा यह थर्मो प्लास्टिक दूसरी साइड थे जिड़ा अपने कुल ब्लू कलर देविच थर्मो सैटिंग प्लास्टिक है इस दिविच दिखो अपने कुल कनेक्टर्स में जिरी बनाए होई में इन दिविच जिडी प्लास्टिक यूज किती है को वरी शेप ची मेल्ट करांगे भी ता मतलब इस शेप देविचो अपनानों नहीं लिया सकते वह सिर्फ एक अपने कुल वेस्ट मेटीरियल प्लास्टिक दा बाच जेगा जिए अपनानों गरमता कर लांगे क्योंकि इन दिविच द्वारा नहीं बना सकते क्योंकि इन दिविच जिड़ा आप मेटीरियल है कुछ और एड़ करते हैं चीक है यह दो तरह नहीं प्लास्टिक से बहुत इंपॉर्टन पपिक है उस तो बाद अपने कुल लग-लग आजन देज इस तरह टेफलोन पॉलिथीन पॉलिष्टर पीवी सी रबड रबड अभी देख लो रबड अपने कुल अज़ conversations आपको जड़ी रबड को जड़ी है उन अच्रूर्वर हो जड़ी आपने को रबड हों अच्छुली 3 टापस तीं दिय नेच्र बड हाड लबड थे सिंफेकर रबड जोड़ी नेच्रोल रबर्ड है अपान सिर्फ पहला था रबड नूं ऐजा एजरी यूज़ करदी सी उस्तों बार रबर्ड दी विच काफी ज्यादा इंप्रोव्मेंट आगी है रबर्ड अपने को किस तरह मिल दी है रबर्ड जेडी अपने को मिल दी सी ट्रीस तो मिल दी अपने को प्रीस दी विच्छ एक वाइट कलर दा मिल्क अपनों मिल दा है उन्हों अपा गरम कर लेंदे सी ओ गरम करके अपा मतलब पानी रिमूव कर दिन दे सी ता इस तरह जेडी अपनों रबर्ड मिल जांदी सी ता उन्हानों अपा की बोल दे सी नेच्रोल रबर्ड एसनों अपा लेक्टो वर्ड दे विच्यूस कर दे सी क्योंकि लेक्टो मिल्क हुंद है ठीक है तो यदा मिल्क दो दुद रहें दा सी वह अपने को द बी पानी कर दे सी ता अपने को जो बाच जांदा सी नेच्रोल रबड मिल दे सी सब तो पहलना साउथ अमेरिका दे सब तो पहला मतलब आपा इरेजरी यूज़ कर दे सी उसनों बाद इसे विच वाटर विएपरोड़ करके इसे विच मेटीरियल सलफर एरोमेटिक एमिनों कमपाउंट एड़ करता ताकि इसे प्रॉप्टी नो इंप्रूब कर सकी एड़ वेजेटेबल ओयल बिट्यूमिन प ठीक है शॉफ्टण जिंक एड़ कर दे हैं कार्बन ब्लैक कलर दा एड़ कर दें इनों कलर देने वास्ते विच इन्यूज़ वह व्यूंग तो यह वाला अपने प्रॉपिक है यह अपने कुल टोपिक है एक अपने नेक्स लेक्चर ज़गर कर लांगी यह जिई नालित श अडेकोल 20 मार्क्स था फाइनल पेपर दीच आएगा इजी साब तो पहला ना तो अडेकोल एक मिन्ट इंसुलेटिंग माटीरियल अपने कुल बेड़ा 20 मार्क्स था है इज विच तुसी ज्यादा था मतलब एक था जडिया पर डाइलेक्ट्रिक लॉस्ट डाइलेक्ट्रिक कॉंस्टेंट ये तिना जी डेफिनेशन करने हैं फिजिकल प्रॉप्री से जडिया पर किती है हाइग्रोस्कोपिसिटी टैंसाइल कम्प्रेंसिव स्टेंथ बुक देविच तुसी बुक को यूज करो बुक तो बगार नहीं तो अड़ास सिस्टम चलो ना बुक तो अनू अपर पड़ियाने ठीक है थर्मो प्लास्टिक दिविच अपने कुल पीवी सी भी आजन दा है पॉलीचीन सिलीकॉन ते इंपोर्टन प्रॉप्रिटी से अप्लिकेशन ये भी अपने नेक्स्ट लेक्चर चे कर लागे ठीक है तो ये जडे सारे इंसुलेटिंग मेटीरिय मेटीरियल है ने इन्सुलेटिंग मेटीरियल के वाली कुसी जड़ी स्लाइड्स ने इन दिनाल मैच करने केड़ी-केड़ी चीज़ी पड़ी है उस तो बाद जहीं कोई प्रॉब्रम आएगी तुसी फोन ते पुछ सकते हो जहां वाट्सप ते कोई भी फोशन को अड़क कर सकते हैं ठीक है बेटा लो अपने त्यारी करो थैंक यू